जो पाइल से छुटकारा पाने में बड़े ही मददगार होंगे। सबसे पहले मैं आपको सिखा रही हूँ अश्विनी मुद्रा का अभ्यास। अश्विनी जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, घोड़े को कहते हैं और घोड़े की ताकत से तो हम सभी वाकिफ ही हैं ना। अब घोड़ा जब मल त्याग कर देता है तो उसके बाद वो अपने एनल रीजन को, गुदा द्वार को हल्का सा कॉन्ट्रैक्ट करता है, संकुचित करता है, फिर उसके बाद उसको रिलीज करता है, कॉन्ट्रैक्ट करता है, फिर उसको रिलीज कर देता है मल को त्याग करने के बाद। अब उसी मुद्रा को ध्यान में रखते हुए हमें अपना ध्यान अपने एनल रीजन पर यानी गुदा द्वार पर लेके जाना है और गुदा द्वार पर लेके जाएंगे जहाँ से स्टूल पास करते हैं, जहाँ से पॉटी करते हैं, उसी जगह पर अपने ध्यान लेके जाएं और उसके बाद उस जगह को अंदर की तरफ पुल करें और फिर उसको ढीला छोड़ दें, उस जगह को अंदर की तरफ पुल करें और उसको ढीला छोड़ दें। तो इस मुद्रा का जब आप अभ्यास करते हैं ना, तो आपके एनल रीजन के आसपास, आपके रेक्टम के आसपास जो ब्लड फ्लो है वो इम्प्रूव होता है और कितनी भी पुरानी से पुरानी कब्ज़ हो उसमें अश्विनी मुद्रा का लगातार अभ्यास करना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होगा। अब अश्विनी मुद्रा का अभ्यास आप कैसे करेंगे? इस तरीके से सुख आसन में बैठ जाएंगे, क्रॉस लेग पोजीशन पे बैठ जाएंगे। अब बहुत से लोग अगर ऐसे ज़मीन पर ना बैठ पाएँ तो वो कुर्सी में बैठ जाएं आराम से। आप योगा ब्लॉक का इस्तेमाल इस तरीके से अपने घुटनों के नीचे कर सकते हैं। अगर आपके पास योगा ब्लॉक ना हो तो आपके घर पे तकिया तो ज़रूर होगी, दो या तीन तकिया जितनी आपकी फ्लेक्सिबिलिटी हो उस तरीके से रख लें। क्रॉस लेग पोजीशन पे बैठ जाएं और फिर उसके बाद अपने एनल रीजन पर ध्यान लेके जाएं। दोनों हाथों को घुटने के ऊपर रख लें, अपने अंगूठे को अंगूठे के बगल वाली उंगली के साथ इस तरीके से लगा लें, बाकी की तीन उंगलियां बाहर की तरफ ऐसे आंख बंद कर लीजिए और अपने एनल रीजन को अंदर की तरफ पुल कीजिए, फिर रिलीज़ कीजिए, अंदर की तरफ पुल कीजिए और रिलीज़ कीजिए। तो इसका अभ्यास कम से कम पाँच से दस मिनट कर सकते हैं। जब योगा ब्लॉक का अगर आपको इस्तेमाल ना करना हो तो उसको साइड में रख दीजिए, आराम से पालती मार के बैठ गए हैं, अंदर की तरफ पुल कीजिए, रिलीज़ कर दीजिए, अंदर की तरफ पुल कीजिए और रिलीज़ कर दीजिए। अब आराम से क्रॉस लेग पोजीशन पे बैठ के तो हमने अश्विनी मुद्रा का अभ्यास कर लिया। अब हम इसका अभ्यास मल आसन में भी करेंगे। मल आसन का जब आप अभ्यास करेंगे तो आराम से स्क्वाटिंग पोजीशन पर, इसको बहुत से नाम से जानते हैं, जैसे गार्लैंड पोज, मल आसन के नाम से, या कि एशियन स्क्वाट्स के नाम से जानते हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोग इसी तरीके से बैठ के अपने मल का त्याग करते हैं। तो इस तरीके से अपने घुटनों को मोड़ते हुए आराम से बैठ जाएंगे और फिर उसके बाद क्या करेंगे, दोनों हाथों को, शोल्डर्स को इन कर लें और दोनों घुटनों को बाहर की तरफ रखें। इससे क्या होगा कि बहुत अच्छी तरीके से आपकी जब नी को बाहर की तरफ पुश कर रहे हैं तो आपके हिप रीजन के अराउंड और भी ज़्यादा एक एक्सटेंडेड स्ट्रेच महसूस कर सकते हैं इस तरीके से। और फिर उसके बाद आपका पेट जो है आगे की तरफ है, पेट जो है आगे की तरफ है और दोनों तरफ की जो आते हैं के जांग से, आपकी थाई से इस तरीके से दबाव पड़ रहा है।
रीढ़ की हड्डी जो है वो सीधी है, ऐसे झुकी हुई नहीं है, रीढ़ की हड्डी सीधी है और फिर थाई से पेट के दोनों साइड दबाव पड़ रहा है और दोनों घुटनों को बाहर की तरफ ऐसे पुश करेंगे और फिर उसके बाद चाहें तो दोनों हाथों को ऐसे छाती के सामने जोड़ लें, चेस्ट के सामने जोड़ लें, या आगे फिर दोनों हाथों को इस तरीके से आराम से योगा मैट पर रख के कम से कम इस प्रैक्टिस को पाँच से दस मिनट आप हर रोज़ कीजिए। अब बहुत से लोगों को ऐसे तो स्क्वाटिंग पोजीशन में बैठना बड़ा ही मुश्किल होगा। पहली बात तो हिप जॉइंट्स बहुत टाइट हैं, दूसरी बात घुटने में दर्द है, तीसरी बात एंकल्स मजबूत नहीं है और चौथी बात कोई भी हो सकती है, है ना, हर एक तरीके के इंसान हैं। तो फिर से हम योगा ब्लॉक का इस्तेमाल कर लेंगे। अगर आपके पास योगा ब्लॉक नहीं है तो इस अभ्यास को करने के लिए आपके घर पे छोटे-छोटे स्टूल होंगे, टेबल होंगी, जो जिनको नॉर्मली आप किचन में या वॉशरूम में इस्तेमाल करते हैं बैठ के नहाने के लिए या काम करने के लिए। तो इस तरीके से आप स्क्वाटिंग पोजीशन पे इस तरीके से बैठने की आदत डाला करें और फिर उसके बाद आराम से मलासन में बैठ गए। अब स्क्वाटिंग पोजीशन पे बैठे-बैठे आप अश्विनी मुद्रा का अभ्यास कर सकते हैं, जिससे आपको डबल बेनिफिट हुआ। एक तो मलासन का बेनिफिट हुआ ही हुआ, साथ ही आपको अश्विनी मुद्रा का भी बेनिफिट मिल गया। तो आप ऐसे मलासन में बैठे हुए एनल रीजन पर ध्यान लेके गए और अपने एनल रीजन को अंदर की तरफ पुल किया, रिलीज कर दिया, पुल किया, रिलीज कर दिया, पुल किया और रिलीज कर दिया। इससे भी आपको बहुत मदद मिलेगी। तो पाँच से दस मिनट आप मलासन में बैठे हुए हैं आराम से और आराम से अश्विनी मुद्रा का अभ्यास आप लगातार कर रहे हैं विद नॉर्मल ब्रीदिंग। और फिर उसके बाद पैरों को खोलकर स्ट्रेच कर लें अपनी बॉडी के सामने।